हेलो देश के सभी फ्यूचर डॉक्टर्स को मेरी तरफ से एक वेरी वार्म वेलकम. उम्मीद करता हूँ आप सभी की नीट की प्रिपरेशंस बहुत अच्छे से चल रही होंगी। मैं हूं अभिषेक और मैंने नीट 2021 और 22 को क्रैक किया है with a very good score of like 640। और अब मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं नीट बेस्ड एक सीरीज़ जिसमें आपको NCERT के डिटेल लेक्चर्स पढ़ाए जाएंगे। इसके अलावा दी जाएंगी आपको ढेर सारी शॉर्ट ट्रिक्स जो आपको हेल्प करेंगी NCERT के डाटा को फॉरएवर याद रखने के लिए। इसके अलावा DPPs, handwritten notes और हमारे पास क्वेश्चन बैंक के लिए आप जुड़ सकते हैं हमारे telegram channel. तो शुरू करते हैं लेक्चर को। और कल हमने बेसिकली कवर करा था epithelial tissue को, मैंने आपको उसके कुछ क्वेश्चंस कराए थे, उसके अलावा उसकी एक तरीके से NCERT रीड कराई थी। और आज हम जिस टिश्यू को कवर करने वाले हैं उस टिश्यू का नाम है हमारे पास connective tissue. और लेक्चर को शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि जिन भी बच्चों को लगता है कि मेरी स्पीड एक तरीके से थोड़ी सी ज़्यादा है तो वो क्या कर सकते हैं, यूट्यूब के ऊपर एक ऑप्शन होता है स्पीड का, वहाँ पर जाकर स्पीड को कम कर सकते हैं। या जिन्हें लगता है कि मेरी स्पीड थोड़ी सी कम है तो वो वहाँ जाकर बेसिकली क्या कर सकते हैं, स्पीड को चेंज कर सकते हैं, मतलब ज़्यादा कर सकते हैं। क्योंकि मैं तो अपनी स्पीड को ऑफकोर्स ही बात है बदल नहीं सकता, लेकिन आपके पास ऑप्शन है यूट्यूब पर कि आप मेरी स्पीड को बेसिकली तेज़ या कम कर सकते हो। ठीक है, तो शुरू करते हैं हमारे पास आ, हमारे लेक्चर को जिसका नाम है स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स। और इसमें हमारे पास जो हम टिश्यू पढ़ रहे थे उस टिश्यू का नाम था हमारे पास connective tissue. टिश्यू, ठीक, connective tissue. और connective tissue के बारे में जैसे हम पढ़ रहे थे कि जैसे हमने epithelial tissue के बारे में पढ़ा था कि इसके नाम के बारे में ना, जैसे हमने सबसे पहले epithelial tissue के नाम के बारे में समझा था, सबसे पहले हम इसके नाम के बारे में समझते हैं कि ये क्या कहना चाह रहा है connective tissue. तो यहाँ पर एक शब्द है कनेक्ट, है ना, क्या शब्द है बेसिकली हमारे पास, कनेक्ट। तो कनेक्ट का मतलब किस चीज़ को कनेक्ट, कनेक्ट टिश्यूज़ और ऑर्गन, टिश्यूज़ स्लैश ऑर्गन। ठीक है, तो ये जो connective tissue है ये क्या करता है बेसिकली हमारे पास टिश्यूज़ या ऑर्गन्स को हमारे पास कनेक्ट करता है ना। यहाँ पर नाम से ही पता लग रहा है कि ये क्या करता है, कनेक्शन बिठाने का काम करता है हमारे पास हमारी बॉडी के अंदर। तो होता क्या है कि connective tissue क्या करता है, हमारे पास दो टिश्यूज़ को या दो ऑर्गन्स को हमारे पास क्या करता है, कनेक्ट करता है। इसीलिए इसका नाम क्या है हमारे पास, connective tissue. इसका नाम क्या है हमारे पास, connective tissue. ठीक है, तो सबसे पहले हमने इसके नाम के बारे में समझा कि connective tissue का मतलब क्या है कि हमारे पास दो टिश्यूज़ को या दो ऑर्गन्स को हमारे पास कनेक्ट करने की कोशिश करता है। NCERT की ये लाइन है हमारे पास। ठीक है, दूसरी लाइन भी NCERT की है, पहले मैं इसे इरेज कर देता हूँ, इसे मैं फंक्शंस के अंदर लिख दूंगा दोबारा से। ठीक है, तो अब बात आती है इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में जो कि NCERT का पॉइंट है, है ना। और इसे ध्यान से याद रखना कि ये वाला जो connective tissue होता है वो सबसे ज़्यादा वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, और मोस्ट अबंडेंट होता है, मोस्ट अबंडेंट होता है, ठीक है। वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है और मोस्ट अबंडेंट होता है, ठीक है। और इसके बेसिकली वाइडली वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड का मतलब क्या होता है हमारे पास कि पूरी बॉडी के अंदर फैला हुआ है ना, बहुत ज़्यादा वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड है, जैसे हम बोलते हैं कि कि मतलब एक तरीके से बहुत ज़्यादा पूरी बॉडी में फैला हुआ है, ठीक है। और मोस्ट अबंडेंट का मतलब कि बॉडी के अंदर सबसे ज़्यादा यही वाला टिश्यू पाया जाता है, ठीक है। कोई एग्जांपल इसका मैं दे सकता हूँ, जैसे कि ब्लड, ब्लड एक connective tissue है और ज़्यादातर हम जब फंक्शंस पढ़ते हैं connective tissue के तो ब्लड से वो रिलेट हो जाते हैं, है ना। एक, एक ही एग्जांपल से वो क्या हो जाते हैं, रिलेट हो जाते हैं। जैसे ब्लड वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड है, पूरी बॉडी के अंदर डिस्ट्रीब्यूटेड है, ऑफकोर्स की बात है, और mostly abundant, most abundant blood, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा होता है हमारे पास बॉडी के अंदर ब्लड, ठीक है। तो दोनों एक तरीके से जो आपके इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो ब्लड के एग्जाम्पल से आप याद रख सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बात करी, अब मैं बात करता हूँ फंक्शंस के बारे में, ठीक है, फंक्शंस के बारे में। तो सबसे पहला फंक्शन तो मैंने आपको बता ही दिया कि connective tissue का क्या होता है, कि हमारे पास क्या करते हैं बॉडी के अंदर, बॉडी के अंदर ये क्या करते हैं हमारे पास कनेक्ट करने का काम करते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या करते हैं, कनेक्ट टिश्यूज स्लैश ऑर्गन्स, ठीक है। अगेन ब्लड का एग्जांपल आपको पता ही है, ब्लड कितने सारे ऑर्गन्स को कनेक्ट करने का काम करते हैं, तो कनेक्ट टिश्यूज़ या फिर हमारे पास कनेक्ट ऑर्गन्स। तो सबसे पहला पॉइंट तो हमारे पास क्या हो गया कि टिश्यूज़ को कनेक्ट करने का हमारे पास काम करता है, टिश्यूज़ को कनेक्ट कर, सॉरी ऑर्गन्स को हमारे पास कनेक्ट करने का काम करता है, ठीक है। पहला फंक्शन हमारे पास ये हो गया। अब बात करते हैं दूसरे फंक्शन के बारे में, और दूसरा फंक्शन हमारे पास क्या हो जाएगा, पैकेजिंग का काम करता है, ठीक है। इसको मैं समझाऊंगा कि पैकेजिंग का काम कैसे करते हैं। पहले मैं इसके इससे रिलेटेड दो चार और पॉइंट लिख दूँ। तीसरा हमारे पास हो जाएगा सपोर्ट का काम करता है, प्रोटेक्शन का काम करता है, प्रोटेक्शन का काम करता है, इंसुलेशन का काम करता है, इंसुलेशन का हमारे पास क्या करता है, काम करता है। अब मैं इनको समझाता हूँ कि ये बेसिकली पैकेजिंग कैसे करता है, सपोर्ट कैसे करता है, प्रोटेक्ट कैसे करता है और इंसुलेट कैसे करता है। तो इन सभी पॉइंट्स को आप रिलेट कर सकते हो फैट टिश्यू से या फैटी टिश्यू से, ठीक है। एडिपोज टिश्यू होता है, मैं यहाँ पर लेमन लैंग्वेज में लिख रहा हूँ फैटी टिश्यू, लेकिन एक्चुअल में इसे हम बोलते हैं साइंस की भाषा में एडिपोज टिश्यू, है ना। नॉर्मल भाषा में अभी बोलो फैटी टिश्यू लेमन लैंग्वेज में, ठीक है। तो फैटी टिश्यू क्या करता है, आपने देखा होगा कि आपके जो मेजर ऑर्गन्स होते हैं, जैसे कि आपका बेसिकली जो रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट होता है, रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट जो होता है हमारे पास एक तरीके से जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, ऑफकोर्स की बात है। तो वहाँ पर क्या होता है कि फैटी टिश्यू की कवरिंग होती है उन ऑर्गन्स के आसपास, जो क्या करती है एक तरीके से उन्हें पैक करती है, ठीक है। ऑफकोर्स ये बात है कवरिंग प्रेजेंट होगी तो उसे पैक कर देगी और साथ के साथ उसे प्रोटेक्ट भी करती है, है ना। शॉक एब्जॉर्प्शन से उसे क्या करती है एक तरीके से प्रोटेक्ट भी करती है, शॉक एब्जॉर्प्शन के करके वो क्या करती है उसे प्रोटेक्ट करती है, शॉक को एब्जॉर्ब करती है और उसे प्रोटेक्ट करती है, ठीक है।
आ, तो मैंने क्या बताया बेसिकली हमारे पास कि जो फैटी टिश्यू होता है वो हमारे पास जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं वहाँ पर भी प्रेजेंट होता है। उसके अलावा आपकी बॉडी की जो स्टमक वाला एरिया होता है ना उसके आसपास भी प्रेजेंट होते हैं। तो ये क्या करता है, एक तरीके से ऑर्गन्स को पैक करने का काम करता है और उसे प्रोटेक्ट करने का हमारे पास क्या करता है, काम करता है, शॉक एब्जॉर्प्शन करता है। तो फैटी टिश्यू के हिसाब से, सॉरी फैटी टिश्यू के एग्जाम्पल से मैंने इन दोनों पॉइंट्स को समझाया। अब तीसरा वाला पॉइंट जो है इंसुलेशन। इंसुलेशन का यहाँ पर मतलब होता है हीट प्रोवाइड करना, है ना, इंसुलेट कर देना, हीट प्रोवाइड करना। तो आपको पता है फैटी टिश्यू हमारे पास इंसुलेशन का भी काम करता है। तो ये तीन पॉइंट जो है आप फैटी टिश्यू से हमारे पास रिलेट करके समझ सकते हो। पैकेजिंग का, फैटी टिश्यू पैकेजिंग करता है किस किस की, हमारे जो एब्डोमेन में थोड़े से ऑर्गन्स होते हैं उनकी, और हमारे पास रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट्स के अराउंड जो हमारे पास एक तरीके से रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के अराउंड जो कवरिंग होती है हमारे पास उसकी, वो वो हमारे पास क्या होता है एक तरीके से connective tissue की होती है, ठीक है। तो ये हमारे पास connective tissue क्या करता है, पैकेज करने का काम करता है, सपोर्ट करने का काम करता है, प्रोटेक्ट करने का काम करता है, हमारे पास प्रोटेक्शन करता है, शॉक एब्जॉर्प्शन करता है, और इसके अलावा हमारे पास इंसुलेशन का भी ये काम करता है, हीट प्रोवाइड करता है हमारी बॉडी को, ठीक है। तो इतना नोट करते हैं, आगे चलते हैं। फिर इसके बाद एक और बार पढ़ लेते हैं। connective tissue मैंने बताया कि connective tissue मतलब जो हमारे पास कनेक्ट करने का काम करता है, किसको, टिश्यूज़ को या ऑर्गन्स को। वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है बॉडी के अंदर, मोस्ट अबंडेंट होता है, NCERT की एक इंपॉर्टेंट लाइन है। फिर फंक्शंस के ऊपर है कनेक्ट connective tissues या फिर हमारे पास ऑर्गन्स, ऑर्गन्स को कनेक्ट करता है, टिश्यूज़ को कनेक्ट करता है, पैकेज करता है, सपोर्ट करता है, प्रोटेक्शन करता है, इंसुलेशन करता है, ठीक है। और इन चारों पॉइंट्स को हमने फैटी टिश्यू के एग्जाम्पल से समझा, यानी एडिपोज टिश्यू के एग्जाम्पल से समझा। तो नोट कर लेते हैं, इसके बाद इसके features पर चलते हैं, ठीक है। इसमें मैंने features थोड़े से बाद में इसलिए लिए हैं क्योंकि इसके features थोड़े से बड़े हैं। यूजुअली मैं features पहले लेता हूँ और फंक्शंस बाद में। इसके फंक्शंस मैंने पहले पढ़ा दिए क्योंकि features थोड़े से बड़े हैं, थोड़ा सा टाइम लगेगा उन्हें समझने में समझने में इस वजह से, ठीक है। तो समझ features को समझते हैं सबसे पहली बात, ठीक है। और features में हम सबसे पहले पढ़ते हैं ऑरिजिन, है ना, क्या पढ़ते हैं, ऑरिजिन। तो सबसे पहले इसका ऑरिजिन क्या हो जाएगा, ठीक है, ऑरिजिन क्या हो जाएगा इसका हमारे पास मेसोडर्मल। पहले ही बता चुका हूँ इसका ऑरिजिन हमारे पास क्या हो जाएगा, मेसोडर्मल। पहले ही लेक्चर में मैंने बता दिया था कि ओरिजिन connective tissue का क्या होता है, मेसोडर्मल। दूसरा, पहला पॉइंट हो गया। दूसरा, ठीक है, दूसरा हमारे पास क्या हो जाएगा कि ये वैस्कुलर होता है, मतलब ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। जैसे हम हमने epithelial tissue का जब एक तरीके से डायग्राम बनाया था, मैं बता देता हूँ यहाँ पर बनाकर, ये मेरे पास epithelial tissue हो गया, इसके नीचे मैंने connective tissue बनाया था और यहाँ पर मैंने एक ब्लड वेसल दिखाया था। तो यहाँ पर जो ये connective tissue है इसके पास तो देखो आपको ब्लड वेसल दिख रहा है, लेकिन एपिथेलियम जो है हमारे पास, epithelial tissue जो है हमारे पास, उसके पास आपको कोई भी ब्लड वेसल नहीं दिख रहा। तो epithelial tissue क्या होता है हमारे पास, एक तरीके से ये हमारे पास होता है, अ, अवैस्कुलर, लेकिन connective tissue हमारे पास क्या होता है, वैस्कुलर, यानी इसके पास ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होते हैं। इसकी सिर्फ एक एक्सेप्शन होती है, कार्टिलेज। ठीक है, कार्टिलेज के अलावा हमारे पास सभी के अंदर हमारे पास ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होते हैं, सभी हमारे पास वैस्कुलर्स होते हैं सिवाय हमारे पास कार्टिलेज के जो कि एवैस्कुलर होता है। ठीक है, इतना नोट करते हैं। हमारे पास ओरिजिन क्या हो गया, मेसोडर्मल, और ये हमारे पास क्या हो जाता है एक तरीके से वैस्कुलर होता है, ब्लड वेसल्स हमारे पास प्रेजेंट होते हैं। और तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना, जो एक तरीके से टिश्यू की एक मिसकंसेप्शन है कि टिश्यूज़ के अंदर हमारे पास जितने भी सेल्स होते हैं सभी की सिमिलर शेप होती है, सभी का सिमिलर साइज होता है, सभी का सिमिलर स्ट्रक्चर होता है। तो जो तीसरा पॉइंट है ना वो इसी मिथ को तोड़ता है कि इसके अंदर हमारे पास डिफरेंट शेप, शेप, स्ट्रक्चर, साइज के हमारे पास डिफरेंट शेप, स्ट्रक्चर, साइज के हमारे पास सेल्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, कई सारे हमारे पास एक तरीके से शेप, साइज, और स्ट्रक्चर के हमारे पास एक तरीके से सेल्स हमारे पास प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, आगे मैं आपको बताऊंगा भी कौन-कौन से तरीके के सेल्स होते हैं। अभी क्या याद रखना है कि डिफरेंट शेप, स्ट्रक्चर, साइज के हमारे पास एक तरीके से सेल्स प्रेजेंट होते हैं। जैसे हमने टिश्यू की जब एक तरीके से डेफिनेशन पढ़ी थी तो वहाँ पर हमने पढ़ा था कि, अ, ग्रुप ऑफ सिमिलर सेल्स है ना, लिखा था वहाँ पर ग्रुप ऑफ सिमिलर सेल्स। तो ज़्यादातर बच्चों को सिमिलर सेल्स से क्या लगता है कि उनका शेप, साइज, स्ट्रक्चर हमारे पास सेम होना चाहिए। नहीं, शेप, साइज, स्ट्रक्चर सेम होना कोई भी कंडीशन नहीं है टिश्यू की फॉर्मेशन की। ओरिजिन सेम होना कंडीशन है टिश्यूज़ की। इन सभी का ओरिजिन तो सेम होता है, चाहे, अ, शेप, साइज, स्ट्रक्चर भले ही सेल्स के डिफरेंट हो, लेकिन connective tissue के जितने भी सेल होते हैं उनका ओरिजिन सेम ही होता है, सभी सेम एम्ब्रायो से बनते हैं, लेकिन सभी का शेप, साइज, स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है। तो वहाँ पर जो सिमिलर वर्ड लिखा था ना, उसे शेप, साइज और स्ट्रक्चर से कंफ्यूज मत करना, वो ओरिजिन के लिए लिखा था। मैंने स्पेसिफाई करके बताया भी था जब मैं epithelial tissue पढ़ा रहा था कि वहाँ पर ओरिजिन है उसका मतलब, ना कि हमारे पास शेप, साइज और स्ट्रक्चर। ठीक है, इतना याद रखो। तीन पॉइंट्स के बारे में मैंने बताया, origin mesodermal, vascular, blood vessels present except cartilage, different shape size cells, uh, sorry shape size structure वाले सेल्स हमारे पास प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं इसके मैट्रिक्स की। जो हम मैट्रिक्स बात कर रहे थे मैट्रिक्स की, ठीक है, जो हमने बोला था कि एक तरीके से मैट्रिक्स सपोर्ट करता है, कवर करता है उसे, है ना। वहाँ पर हमने बात करी थी कि एक सब्सटेंस होता है जो सेल्स को बेसिकली हमारे पास यहाँ पर सपोर्ट करता है, कनेक्शन बिठाने का काम करता है, कोऑर्डिनेशन में हमारे पास हेल्प करता है, केमिकल एक्सचेंज में हेल्प कर रहा है। उस मैट्रिक्स के हम क्या करें, बात कर रहे हैं। ठीक है, इसे आप आईसीएम भी बोल सकते हो, इंट्रासेलुलर मैट्रिक्स, या फिर मैंने यहाँ पर सिर्फ मैट्रिक्स लिख लिया है। ठीक है, मैट्रिक्स, मैट्रिक्स पर चलते हैं। मैट्रिक्स के मैंने बताया था, जैसे कि हमने वहाँ बेसमेंट मेम्ब्रेन पढ़ा था ना, मैट्रिक्स का स्ट्रक्चर भी सेम ही होता है। वहाँ बेसमेंट मेम्ब्रेन में जैसे एक फाइबर्स की लेयर होती है, रेटिकुलर मेम्ब्रेन होती है, जैसे जाल जलता है, जैसे वहाँ पर रेटिकुलर मेम्ब्रेन होती है, ऐसे यहाँ पर भी एक जाल बनाने वाली चीज़ होती है जो सपोर्ट करती है ना। जैसे वहाँ लेंटर डलता है तो नीचे जाल डलता है, ऐसे यहाँ पर भी हमारे पास क्या डलती है, फाइबर्स। ठीक है, बस फ़र्क क्या है, बेसमेंट मेम्ब्रेन के केस में हमने इसे स्पेशल नाम दे दिया था रेटिकुलर मेम्ब्रेन, यहाँ पर हम डायरेक्ट बोल रहे हैं फाइबर्स। और दूसरा कौन सा होता है, ग्राउंड सब्सटेंस, जो उसके ऊपर हमारे पास एक तरीके से जैसे जाल डल गया, ठीक है, और इसके ऊपर हमने क्या कर दिया था, सीमेंट की कोटिंग कर दी थी। एक लिक्विड सा जो होता है हमारे पास, थोड़ा सा फ्लूइड सेमी सेमी सॉलिड जो हमारे पास सब्सटेंस होता है सीमेंट वाला, उसको हमने क्या कर दिया, इसके ऊपर कोट कर दिया। वो क्या हो गया हमारे पास, ग्राउंड सब्सटेंस। वहाँ पर हमने क्या नाम दे दिया था, बेसल मेम्ब्रेन। यहाँ पर हम क्या बोल रहे हैं, सीधा ग्राउंड सब्सटेंस। ठीक है, तो हमारे पास जो मैट्रिक्स होता है उसके दो पार्ट होते हैं, एक तो फाइबर्स और दूसरा ग्राउंड सब्सटेंस। ठीक है, सबसे पहले ग्राउंड सब्सटेंस के बारे में बात करते हैं। फाइबर्स क्योंकि थोड़ी सी बड़ी हैं, इसको मेरे को समझाना पड़ेगा इस वजह से। तो सबसे पहले ग्राउंड सब्सटेंस के बारे में बात करते हैं। जैसे कि मैंने वहाँ बताया था म्यूकोपॉलीसेकेराइड से बना होता है, और वहाँ पर ग्लाइकोप्रोटीन से, यहाँ पर भी हमारे पास म्यूकोपॉलीसेकेराइड से बना होता है। म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स से हमारे पास ये बना होता है, ठीक है ना, म्यूकोपॉलीसेकेराइड से हमारे पास बना होता है, जेल लाइक होता है, जैसे वहाँ पर मैंने बताया था जेल लाइक होता है, यहाँ पर भी हमारे पास क्या होता है, एक तरीके से जेल लाइक होता है। जैसे बेसमेंट मेम्ब्रेन का जो हमारे पास बेसल मेम्ब्रेन थी, जेल लाइक लिखी थी मैंने, यहाँ पर जो ग्राउंड सब्सटेंस है, ठीक है ना, ये उसका आइडेंटिकल ही है बेसल मेम्ब्रेन का, ये भी जेल लाइक होता है, म्यूकोपॉलीसेकेराइड से बना होता है। एक पॉइंट जो इसके अंदर आता है हमारे पास, वो क्या आता है कि इसके पास हाइल्यूरोनिक एसिड प्रेजेंट होता है, हाइल्यूरोनिक एसिड हमारे पास प्रेजेंट होता है। ठीक है, जेल लाइक होता है, म्यूकोपॉलीसेकेराइड, हाइल्यूरोनिक एसिड हमारे पास प्रेजेंट होता है। अभी क्या होता है हमारे पास हाइल्यूरोनिक एसिड, एक्चुअल में ये क्या होता है हमारे पास, एक ये हमारे पास वाटर एब्जॉर्प्शन का काम करते हैं, वाटर एब्जॉर्प्शन का काम करते हैं। ठीक है, तो होता क्या है बेसिकली कि ये हमारी connective tissues में हमारे पास प्रेजेंट होता है और ये वाटर एब्जॉर्प्शन का काम करता है। तो ये क्या करता है बेसिकली हमारे पास वाटर एब्जॉर्प्शन का काम करता है और सेल्स को स्वेल कर देता है, है ना। ये क्या करेगा हमारे पास हाइलुरोनिक एसिड वाटर को एब्जॉर्ब करेगा और इस मैट्रिक्स के अंदर जो सेल्स प्रेजेंट है वो उस वाटर को हमारे पास क्या करेंगे, हमारे पास एक तरीके से गेन करके सेल्स क्या हो जाएंगे, स्वेल अप हो जाएंगे। ठीक है, सेल्स अपनी क्या करेंगे, एक तरीके से स्वेलिंग कर लेंगे। जैसे किशमिश को अगर आप पानी में डाल दो तो स्वेल हो जाएगी, हाइलुरोनिक एसिड क्या करेगा, पानी को एब्जॉर्ब करेगा और अल्टीमेटली जो सेल्स है वो हमारे पास क्या कर देंगे, उसके अंदर वो भी हमारे पास पानी को गेन कर लेंगे और क्या हो जाएंगे हमारे पास सफेरिकल हो जाएंगे और ज़्यादा स्वेल हो जाएंगे, जिसकी वजह से होता क्या है कि हमारी जो स्किन है ना वो स्मूथ दिखने लग जाती है। ठीक है, स्किन जो होती है वो क्या हो जाती है हमारे पास स्मूथ दिखने लग जाती है। और इसी वजह से ये जो हाइलुरोनिक एसिड है ना वो हमारे पास किसके अंदर प्रेजेंट होता है, <clears throat> कॉस्मेटिक्स के अंदर हमारे पास क्या होता है, प्रेजेंट होता है। जो भी ब्यूटी प्रोडक्ट्स होते हैं हमारे पास, जो ब्यूटी क्वींस ऑफकोर्स इस्तेमाल करती हैं, जितने भी लड़कियाँ होती हैं इस्तेमाल करती हैं, जैसे कि मॉइस्चराइज़र वगैरह, है ना, तो उन मॉइस्चराइजर्स के अंदर क्या होता है हमारे पास हाइलुरोनिक एसिड होता है। ये क्या करता है, वाटर एब्जॉर्प्शन कर लेता है। वाटर एब्जॉर्प्शन के बाद ये क्या कर देगा हमारे पास, हमारी स्किन को स्मूथ कर देगा, जिसकी सॉरी स्मूथ कर देगा। और कैसे कर देगा, बाय जो हमारे पास एक तरीके से जो सेल्स थे उनकी स्वेलिंग करा के ये हमारे पास स्वेल हो जाएंगे और स्किन क्या हो जाएगी एक तरीके से हमारे पास स्मूथ दिखने लग जाएगी। ठीक है, तो हमारे पास जो ग्राउंड सब्सटेंस होता है उसके अंदर क्या होता है हमारे पास जेल लाइक दिखता है, हम हमारे पास अपीयरेंस जेल लाइक होती है, म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स प्रेजेंट होते हैं और हाइलुरोनिक एसिड बेसिकली हमारे पास प्रेजेंट होता है जो कि वाटर एब्जॉर्प्शन का काम करता है। ठीक है, इतना नोट करते हैं। इसके बाद फाइबर्स के बारे में हम समझेंगे। ठीक है, अब समझते हैं मैट्रिक्स के दूसरे पार्ट के बारे में जो कि था हमारे पास फाइबर्स। ठीक है, फाइबर्स हमारे पास फाइबर्स जो होती है वो तीन तरीके की होती हैं। ठीक है, एक होता है हमारे पास कोलेजन फाइबर्स, दूसरा होता है इलास्टिन फाइबर्स, फाइबर्स लिख देते हैं यहाँ पर फाइबर्स, इलास्टिन फाइबर्स, और हमारे पास रेटिकुलर फाइबर्स। ठीक है, तो हमारे पास तीन तरीके की फाइबर्स हो गई, कोलेजन फाइबर्स, इलास्टिन फाइबर्स और हमारे पास रेटिकुलर फाइबर्स। तीनों में फ़र्क क्या होता है? कोलेजन फाइबर्स जो होती है वो हमारे पास कोलेजन प्रोटीन की बनी होती है, कोलेजन प्रोटीन की बनी होती है। इलास्टिन फाइबर्स भी, इलास्टिन फाइबर्स किसकी बनी होती है? इलास्टिन प्रोटीन की। और रेटिकुलर वाली किसकी बनी होती है? कोलेजन प्रोटीन की, कोलेजन प्रोटीन की। ठीक है, अब बात आती है, चलो ये तो हमें समझ आ गया कि कोलेजन का हो गया, ये इलास्टिन का हो गया, इन दोनों में तो डिफरेंस समझ आता है, लेकिन ये भी कोलेजन की है, ये भी कोलेजन की है, फिर दोनों के नाम अलग अलग क्यों हैं, है ना। एक को हमने बेसिकली कोलेजन फाइबर्स बोला, दूसरे को हमने रेटिकुलर फाइबर्स। इसका रीज़न क्या होता है ना कि जो ये रेटिकुलर फाइबर्स हैं वो कोलेजन फाइबर्स की डिग्रेडेशन से ही बनती है ना, मतलब इसके टूटने से ही बनती है। जैसे मान लो कि बहुत सारे आपने क्या लिया एक तरीके से ऊन के धागे ले लिया ऐसे करके और उन्होंने अरेंज कर दिया एक रेगुलर पैटर्न में। ठीक है, तो हमारे पास ये जो रेगुलर पैटर्न में अरेंज चीज़ है ना, इसे हम बोलते हैं कोलेजन फाइबर्स।
ठीक है। लेकिन अब आपने क्या कर दिया, एक तरीके से इसे तोड़कर उलझा दिया बहुत ज़्यादा, है ना। एक तरीके से मैंने क्या कर दिया इसे ऐसे करके हमारे पास बहुत सारा उलझा दिया, तोड़ दिया और उलझा दिया। यानी कि सबसे पहले मैंने इसे क्या कर दिया, तोड़ दिया, डिग्रेड कर दिया, डिस्ट्रॉय लिख देते हैं, डिस्ट्रॉय, ठीक है, डिस्ट्रॉय तो नहीं, एक तरीके से ब्रेक लिख दो, ब्रेक, है ना, ब्रेक कर दिया। और हमारे पास क्या कर दिया, इसे बहुत ज़्यादा उलझा दिया, नेट जैसा बना दिया। नेट मतलब एक तरीके से वेब जैसा, नेटवर्क जैसा बना दिया। तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, रेटिकुलर। मैंने पहले भी समझाया, रेटिकुलर का मतलब होता है नेट जैसा या वेब जैसा। इसे क्या बोलते हैं हमारे पास एक तरीके से रेटिकुलर फाइबर्स। कोलेजन फाइबर्स, अगर मैंने क्या कर रखा है, उन्हें अरेंज कर रखा है तो उन्हें क्या बोल देंगे, कोलेजन फाइबर्स। लेकिन अगर मैंने उन्हें तोड़ दिया, ब्रेक कर दिया, तो वो क्या बन जाएंगे हमारे पास, रेटिकुलर फाइबर्स। कोलेजन फाइबर्स के ब्रेकडाउन से ही हमारे पास क्या बनती है, रेटिकुलर फाइबर्स, ठीक है ना। इसलिए दोनों के प्रोटीन्स तो सेम होते हैं, क्योंकि टूटने पर प्रोटीन्स नहीं टूटेंगे, है ना। ये जिस प्रोटीन से कंपोज्ड है वो ऐसा करके हमारे पास अगर मैं इसे बीच में से तोड़ भी दूँ तो प्रोटीन्स तो चेंज नहीं हो जाएंगे, लेकिन हमारे पास एक तरीके से स्ट्रक्चर में चेंज आ जाता है, ठीक है। किसमें चेंज आ जाता है हमारे पास, स्ट्रक्चर के अंदर। तो पहली वाली हमारे पास मैंने लिख दिया कोलेजन होती है, दूसरी इलास्टिन होती है, और वो वाली हमारे पास इलास्टिन प्रोटीन की बनी होती है, वो भी हमारे पास कोलेजन प्रोटीन की बनी होती है। कलर की बात करूँ तो ये वाइट कलर की होती है, ये येलो कलर की होती है, और ये भी हमारे पास वाइट कलर की होती है, ठीक है। कोलेजन फाइबर्स वाइट कलर की, इलास्टिन फाइबर्स येलो कलर की, रेटिकुलर फाइबर्स हमारे पास वाइट कलर की, ठीक है। तीसरा पॉइंट ये समझ आया, white, white yellow white, collagen elastin collagen, ठीक है। बात करते हैं इनके नेचर के बारे में, ठीक है। तो इलास्टिन फाइबर्स तो नाम से ही पता लग रही है, इलास्टिक नेचर की होंगी, इलास्टिक नेचर, स्ट्रेचेबल होती हैं। ये वाली कैसी होती है, नॉन स्ट्रेचेबल, नॉन इलास्टिक। और रेटिकुलर वाली कैसी हो जाएंगी हमारे पास, रेटिकुलर वाली हो जाएंगी डेलिकेट, ठीक है। चलो ये तो याद हो जाएगा, नाम से याद हो गया इलास्टिक, कोलेजन भी याद हो जाएंगी नॉन इलास्टिक। लेकिन ये कैसे याद होगा डेलिकेट, बहुत सिंपल है इसे याद करना कि देखो रेटिकुलर फाइबर्स कोलेजन फाइबर्स के टूटने से बनी हुई हैं, यानी ये पहले से ही टूटी हुई हैं। आप टूटी हुई चीज़ को और तोड़ना चाहोगे तो वो बहुत आसान हो जाएगा, है ना, वो और भी ज़्यादा आसान होगा, किसी भी टूटी हुई चीज़ को और तोड़ना बहुत आसान हो जाएगा। तो ये क्या होती है हमारे पास कि बहुत ज़्यादा डेलिकेट होती है, बहुत ज़्यादा हमारे पास फ्रेजाइल होती है, कमज़ोर होती है, क्योंकि ये हमारे पास बहुत जल्दी टूट सकती हैं। ऑफकोर्स जैसा कि मैंने बताया कि हमारे पास पहले से ही टूटी होती हैं, बहुत जल्दी टूट सकती हैं, इसलिए इसे हमारे पास आसान, इस चीज़ से रिलेट करके आप क्या कह सकते हो कि हमारे पास बहुत ज़्यादा डेलिकेट होती है, इन्हें तोड़ना हमारे पास बहुत ज़्यादा आसान होता है क्योंकि ये हमारे पास पहले से ही टूटी हुई होती हैं, ठीक है। तो पहले इन तीनों पॉइंट्स को दोबारा से पढ़ते हैं। White yellow white, collagen white, white colour की होती है, elastin yellow, reticular white colour की होती है, कोलेजन कोलेजन प्रोटीन की, इलास्टिक इलास्टिन प्रोटीन की, रेटिकुलर कोलेजन प्रोटीन की, कोलेजन नॉन इलास्टिन होती है हमारे पास, इलास्टिन हमारे पास इलास्टिक नेचर की होती है और रेटिकुलर हमारे पास डेलिकेट की होती हैं, ठीक है। अब अगला पॉइंट, ठीक है, ये हमारे पास बंडल में होती है, इलास्टिन भी हमारे पास बंडल में होती है, ये हमारे पास सिंगल होती है, ठीक है। ये अनब्रांच्ड होती है, इलास्टिन भी हमारे पास क्या होती है, अनब्रांच्ड होती है, लेकिन ये हमारे पास कैसी होती है, ब्रांच्ड होती है। कैसे याद रख सकते हो, बहुत आसान है। जैसे रेटिकुलर का मैंने बताया, वेब से वेब बना लो यहाँ पर एक, तो ये वेब आपको जो बेसिकली यहाँ पास दिख रहा है, आप देख ही सकते हो कि इस वेब में हमारे पास बहुत सारी ब्रांचेज हैं। तो जो रेटिकुलर होती है, मैंने बताया था, रेटिकुलर का मतलब होता है वेब जैसी, नेट जैसी, नेटवर्क जैसी। तो ये वेब जैसी है बेसिकली हमारे पास, नेट जैसी है, नेटवर्क जैसी है। और वेब के अंदर बेसिकली आपको क्या दिख रहा है कि बहुत सारी हमारे पास एक ही पॉइंट से ब्रांचेज निकल रही हैं। ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ब्रांच्ड हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास रेटिकुलर मेम्ब्रेन की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो याद रखना बंडल्स, ये भी बंडल में होती हैं, ये हमारे पास सिंगल होती हैं रेटिकुलर वाली, कोलेजन वाली अनब्रांच होती हैं, ये भी अनब्रांच होती हैं, ये हमारे पास कैसी होती हैं, बंड सॉरी हमारे पास ब्रांच्ड होती हैं, ठीक है। ये पांच पॉइंट्स हैं इसके बारे में नोट करते हैं और इसके बाद इसके एग्जाम्पल्स को पढ़ते हैं। अब बात करते हैं हमारे पास कोलेजन फाइबर्स के एग्जाम्पल की। तो इसका एग्जाम्पल हमारे पास आ जाएगा कोलेजन फाइबर, बहुत आसान है, बोन्स, कार्टिलेज। वैसे तो ये स्किन के अंदर भी होता है कोलेजन, ठीक है, लेकिन हम मेनली लिखते हैं कि बोन्स और कार्टिलेज के अंदर ये फाइबर्स प्रेजेंट होती हैं। कोलेजन प्रोटीन हमारे पास स्किन के अंदर भी होता है, लेकिन फाइबर्स हमारे पास कहाँ होती है, बोन्स और कार्टिलेज में। इसके अलावा इसको आप ब्लड वेसल में भी लिख सकते हो, ठीक है, ब्लड वेसल्स के अंदर भी ये होती है हमारे पास, लेकिन ब्लड वेसल को हम मेनली इसमें लिखते हैं, ठीक है। जब आप सर्कुलेशन वाला चैप्टर पढ़ोगे ना तो आपको पता लगेगा कि ब्लड वेसल्स की तीन लेयर होती है हमारे पास, इंटीमा, मीडिया और हमारे पास एक्सटर्ना। एक्सटर्नल लेयर में तो कोलेजन होता है और इंटीमा लेयर में हमारे पास क्या होता है, एक तरीके से हमारे पास ये इलास्टिन होती है, ठीक है, इलास्टिन, ठीक है। तो मतलब ब्लड वेसल में मैं क्या कह रहा हूँ कि कोलेजन भी होता है, इलास्टिन भी होता है, लेकिन इलास्टिन जो होता है बेसिकली हमारे पास, उसके अंदर हम इलास्टिक फाइबर्स के अंदर लिखते हैं कि ब्लड वेसल्स होते हैं। कोलेजन के अंदर हम ब्लड वेसल्स को नहीं लिख सकते, आ, लिखते बेसिकली, आप चाहो तो लिख भी सकते हो, है ना, चाहे तो मैं यहाँ लिख देता हूँ कि ब्लड वेसल में भी होता है।
ठीक है, पर मेनली हम इसे इसमें लिखते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं रेटिकुलर की। तो रेटिकुलर होती है हमारे पास स्प्लीन में, इसके अलावा लीवर में। ठीक है, तो इसके एग्जांपल्स नोट करते हैं और फिर हमारे पास आगे चलते हैं सेल्स के ऊपर। तो आगे बढ़ते हैं हमारे पास और अब पढ़ते हैं हमारे पास सेल्स के बारे में। हमारा ग्राउंड सॉरी मैट्रिक्स हमारे पास कवर हो गया। मैट्रिक्स में हमने फाइबर्स के बारे में पढ़ा, ग्राउंड सब्सटेंस के बारे में पढ़ा। अब पढ़ते हैं सेल्स के बारे में, कितने तरीके के सेल्स हमारे पास इस connective tissue में पाए जाते हैं। ठीक है, तो अब पढ़ते हैं सेल्स के बारे में। और जैसा कि सेल्स के बारे में मैंने एक चीज़ बता भी रखी है कि इसके अंदर डिफरेंट तरीके के डिफरेंट शेप साइज स्ट्रक्चर के एक तरीके से सेल्स पाए जाते हैं। तो मैं उनकी शेप भी बताऊंगा आपको, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास मैं उनके फंक्शंस भी बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले पांच तरीके के नाम लिख लेते हैं वो जो हमारे पास होते हैं। फाइब्रोब्लास्ट, नाम से ही पता लग रहा है फाइब्रोब्लास्ट मतलब फाइबर सिक्रीटिंग, नाम से ही पता लग रहा है। दूसरा एडिपोसाइट, एडिपोसाइट्स, ठीक है ना, फाइब्रोब्लास्ट एडिपोसाइट्स। तीसरा हो जाएगा हमारे पास प्लाज्मा सेल या फिर हमारे पास लिम्फोसाइट, ठीक है। लिम्फोसाइट जो प्लाज्मा प्लाज्मा सेल होते हैं ना, वो एक्चुअल में लिम्फोसाइट ही होते हैं, है ना, उनको एक स्पेसिफिक नाम दे देते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल से मैं बताता हूँ कि आप और जो आपका बेसिकली भाई या बहन है वो दोनों ही इंसान है, लेकिन आपका एक अलग नाम है और आपके भाई का एक अलग नाम है। तो ऐसे ही होता है कि एक लिम्फोसाइट जब डिवाइड होता है हमारे पास, वो दो लिम्फोसाइट बनाता है। एक को हम बोलते हैं प्लाज्मा सेल, एक को बोलते हैं मेमोरी सेल, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये भी हमारे पास लिम्फोसाइट ही है, लिम्फोसाइट ही है, ये भी लिम्फोसाइट है, बस इसका स्पेसिफिक नाम है प्लाज्मा सेल, इसका स्पेसिफिक नाम है हमारे पास मेमोरी सेल, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना कि मैंने लिम्फोसाइट लिखा है और प्लाज्मा सेल लिखा है, तो ये दोनों अलग अलग चीज़ें, एक ही चीज़ है, बस प्लाज्मा सेल जो है हमारे पास लिम्फोसाइट को हमने एक स्पेशल नाम दे दिया क्योंकि उसका एक स्पेशल फंक्शन है, इस वजह से, ठीक है। फाइब्रोब्लास्ट, एडिपोसाइट्स, प्लाज्मा सेल, इसके अलावा हमारे पास आ जाएगा मैक्रोफाजिस, ठीक है। और पांचवा होता है मास्ट सेल, जो मैं आपको अगले उसमें समझाऊंगा, ठीक है, क्योंकि वो थोड़ा सा बड़ा है, उसको समझाना पड़ेगा, इस वजह से पहले इन चारों को समझते हैं और फिर उन्हें समझते हैं। फाइब्रोब्लास्ट फाइबर सिक्रीटिंग, ठीक है, फाइबर सिक्रीटिंग हमारे पास हो जाएगा। नाम से बताया गया फाइब्रोब्लास्ट कैसा होता है, फाइबर सिक्रीटिंग हमारे पास होता है, ठीक है। एडिपोसाइट्स, देखो एडिपोज मैंने पहले ही बताया कि फैट से रिलेटेड होता है, तो ये क्या होता है हमारे पास, फैट स्टोरिंग, फैट को हमारे पास क्या करता है, स्टोर करता है, ठीक है। फैट को हमारे पास क्या करता है, स्टोर करता है, और कौन करता है, एडिपोसाइट्स, ठीक है। तो दोनों का हमारे पास नाम से मैंने बता दिया, fibroblast fibre secreting, adipose adipocyte fat storing. और फैट क्या क्या काम कर सकता है हमारे पास, आ, मतलब ये जो हमारे पास एडिपोसाइट है वो फैट स्टोर करता है। और फैट के क्या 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 काम होते हैं हमारे पास, मैं पहले ही बता चुका हूँ। इंसुलेशन, ठीक है, तो इसके फंक्शन क्या हो जाएंगे हमारे पास, फंक्शंस फैट स्टोरिंग सेल्स के हमारे पास फंक्शंस क्या हो जाएंगे, इंसुलेशन, प्रोटेक्शन, ठीक है ना, इंसुलेशन, प्रोटेक्शन, सपोर्ट, ये सब इसके हमारे पास क्या हो जाएंगे, एक तरीके से फंक्शन हो जाएंगे। Fibroblast, fibre secreting, adipocyte, fat storing cells होते हैं, ठीक है। एडिपोज मतलब फैट और साइट्स का मतलब एक तरीके से सेल्स, फैट स्टोरिंग सेल्स ऐसे लिख सकते हो, फैट स्टोरिंग सेल्स। और इन फैट स्टोरिंग सेल्स के फंक्शन क्या क्या होते हैं, जो फैट के फंक्शन होते हैं। फैट का फंक्शन क्या होता है, इंसुलेट करना, प्रोटेक्ट करना, सपोर्ट करना, ठीक है। अब इनकी शेप के बारे में बात करते हैं। जो हमारे पास फाइब्रस सॉरी फाइब्रोब्लास्ट होते हैं वो ऐसा दिखता है ना हमारे पास, थोड़ा सा इस तरीके की शेप होती है फाइब्रोब्लास्ट की, और इसके अंदर से बहुत सारी ऐसे करके आपको फाइबर्स दिखा रखी होती हैं, ठीक है, ऐसे करके आपको बहुत सारी फाइबर्स दिखा रखी होती हैं, ठीक है। अब बात करते हैं एडिपोसाइट की। हमारे पास जो शेप होती है एडिपोसाइट की कैसी शेप होती है, ठीक है, ये शेप हमारे पास क्या होती है, एडिपोसाइट की होती है। यहाँ पर फैट स्टोर होता है, ये हमारे पास पेरिफेरल न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस थोड़ी पेरिफेरी पर होती है, बीच में हमारे पास फैट स्टोर होता है, ठीक है। इतना याद करते हैं। फाइब्रोब्लास्ट की शेप बताई, एडिपोसाइट की शेप बताई, फाइब्रोब्लास्ट का फंक्शन, हमारे पास एडिपोसाइट का फंक्शन। अब बात करते हैं लिम्फोसाइट्स का फंक्शन, ठीक है, प्लाज्मा सेल का फंक्शन। प्लाज्मा सेल का फंक्शन होता है एंटीबॉडी बनाना, antibody forming cells, antibody forming cells, ये एंटीबॉडीज़ बनाते हैं और हमें प्रोटेक्ट करते हैं पैथोजन से, ठीक है। मैक्रोफाजिस का क्या काम होता है, चलो ये मैं बात बताता हूँ। पहले इसकी शेप को डिस्कस करते हैं, ठीक है। इसकी जो शेप होती है लिम्फोसाइट की वो कैसी होती है, स्फेरिकल सेल होगा, सॉरी स्फेरिकल सेल होगा और हमारे पास स्फेरिकल न्यूक्लियस होगा, है ना, ठीक है। हमारे पास स्फेरिकल सेल होगा और स्फेरिकल ही न्यूक्लियस होगा, ठीक है, स्फेरिकल सेल, स्फेरिकल न्यूक्लियस। क्योंकि जब आप एक तरीके से ब्लड वाला चैप्टर पढ़ोगे ना तो उसके अंदर आपको पता लगेगा कि जो लिम्फोसाइट्स होते हैं वो एक डब्ल्यूबीसी का टाइप होता है, ठीक है, डब्ल्यूबीसी का टाइप होता है और डब्ल्यूबीसी की बहुत सारी एक तरीके से हमारे पास न्यूक्लियस की शेप हो सकती है, सफेरिकल हो सकती है, बीन शेप्ड हो सकती है, बायलोब्ड हो सकती है, ट्राइलोब्ड हो सकती है, मल्टीलोब्ड हो सकती है। तो इस वजह से याद रखना कि लिम्फोसाइट जो होते हैं उनकी लोब कैसी होती है, सफेरिकल होती है, सफेरिकल होती है, ठीक है। सफेरिकल सेल होगा और हमारे पास सफेरिकल ही न्यूक्लियस होगा। न्यूक्लियस को चेक करना है हमें। मैक्रोफाजिस की बात करते हैं। मैक्रोफाजिस कैसे होते हैं? अमीबा जैसे, ऐसे अमीबा जैसे होंगे, अमीबा जैसे, है ना। और इनका क्या काम होता है, जैसे अमीबा, अमीबा का बेसिकली क्या काम होता है हमारे पास, फूड को बेसिकली जैसे वो फूड से जब भी फूड दिखता है तो वो क्या करते हैं हमारे पास अपने सूडो सूडोपोडियाज को हमारे पास इसके अराउंड फैला लेते हैं। ऐसे ही हमारे मैक्रोफाजिस का क्या काम हो जाएगा, जब भी इन्हें पैथोजन दिखेगा ये क्या करेंगे, उसकी फैगोसाइटोसिस, उसको क्या करेंगे हमारे पास खा जाएंगे। जैसे अमीबा अपने फूड को खाता है, मैक्रोफाजिस क्या करते हैं, पैथोजेंस को खाते हैं। ये क्या करते हैं, पैथोजेंस को खाते हैं, फैगोसाइटोसिस ऑफ पैथोजन। पैथोजेंस की क्या करते हैं हमारे पास, फैगोसाइटोसिस। फैगोसाइटोसिस मतलब कि हमारे पास एक तरीके से सूडोपोडिया का एक तरीके से उसके आसपास फैलाकर उसे एनगल्फ कर लेना, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं हमारे पास, फैगोसाइटोसिस, ठीक है। हमारे मैक्रोफाजिस भी क्या करते हैं, सेम काम करते हैं। ये हमारे पास क्या कर लेते हैं, एक तरीके से उन्हें जाकर हमारे पास पैथोजेंस को जाकर हमारे पास खा लेते हैं, उनकी फैगोसाइटोसिस कर लेते हैं, ठीक है। मैंने आपको शेप बता दी, फंक्शंस बता दिए, एक बार इसे नोट कर लेते हैं और फिर आगे चलते हैं मास्ट सेल पर, ठीक है। Fibroblast, fibre secreting, adipocyte, fat storing, lymphocyte, antibodies बनाने वाले, मैक्रोफाजिस जो हमारे पास फैगोसाइटोसिस कर लेते हैं कि इसके हमारे पास एक तरीके से पैथोजेंस की, है ना, जो हमारे पास पैथोजेंस होते हैं उनकी फैगोसाइटोसिस करते हैं, उन्हें बोलते हैं मैक्रोफाजिस। ये चार तरीके के, और जो अगला बताऊंगा वो पांचवें तरीके का जो हमारे पास सेल है, ये सभी ये सभी हमारे पास प्रेजेंट हो सकते हैं, या इनमें से कोई एक स्पेसिफिक प्रेजेंट हो सकते हैं, ठीक है, या फिर दो तीन, मतलब एक तरीके से connective tissue में हमारे पास इनमें से आ, मतलब या तो कुछ सेल्स प्रेजेंट हो सकते हैं या सारे के सारे सेल्स भी प्रेजेंट हो सकते हैं, ठीक है, connective tissue में। तो एक बार नोट करते हैं इसे और उसके बाद आगे चलते हैं मास्ट सेल के ऊपर। बात करते हैं मास्ट सेल की। तो ये मास्ट सेल्स, इसे बहुत क्वेश्चन आए हुए हैं, मैंने देखे हैं, इसे बहुत क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसका स्पेसिफिक रीज़न ये है, सबसे पहली बात तो इस चैप्टर में ये हमारे पास आता है। इसके अलावा जब आप ब्लड वेसल्स वाला पढ़ोगे, यूरिन वाला पढ़ोगे, इम्यूनिटी वाला चैप्टर पढ़ोगे, वहाँ पर भी इसके बारे में, इसके कुछ अंदर जो सिक्रीशंस होती हैं उसके बारे में बहुत यूजेज होते हैं ना, उसके बहुत सारे यूजेज होते हैं। तो इस वजह से हमारे पास क्या होता है, इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो मास्ट सेल्स क्या होते हैं, मास्ट सेल्स हमारे पास सेल्स होंगे ऐसे करके, और इनके अंदर कुछ ना हमारे पास सिक्रीशंस होंगी, ठीक है। एक सिक्रीशन जैसे मैंने यहाँ बना दी, एक यहाँ बना दी, एक यहाँ कुछ सब्सटेंसेस ही हमारे पास क्या करते हैं, इनके अपने अंदर बेसिकली हमारे पास स्टोर करके रखते हैं, ठीक है। जैसे मैंने इसका नाम दे दिया हमारे पास हिस्टामिन, हिपैरिन्स और सेरोटोनिन। ये क्या करते हैं हमारे पास मास्ट सेल्स, इनके अंदर तीन तरीके के केमिकल्स पाए जाते हैं, तीन तरीके के सब्सटेंसेस पाए जाते हैं, हिस्टामिन, हिपैरिन्स और सेरोटोनिन। और ये क्या करते हैं, इन सबको रिलीज़ करके हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है ना, प्रोटेक्ट करते हैं, या फिर कई बार हमारे पास थोड़ी से हार्मफुल भी हो सकते हैं। आ, एक तरीके से जब इनका बहुत एग्जैजरेट रिस्पॉन्स हो जाए, यानी कि बेवजह ही हमारे पास एक तरीके से अपने ये हमारे पास केमिकल रिलीज़ करना शुरू कर दें तो हमारे पास हमारे लिए हमारे पास हार्मफुल भी हो सकते हैं। जैसे आपने अस्थमा वगैरह के केस में देखा होगा कि उसमें हमारे पास ये सेरोटोनिन वाला जो होता है हमारे पास हार्मोन, ये बहुत ज़्यादा रिलीज़ होने लग होने लग जाता है, जिसकी वजह से होता क्या है कि हमारा जो ट्रैकिया है वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाता है ना, और वहाँ पर हमें आ, एक तरीके से आ, आ, जो एक तरीके से हमारे पास ट्रैकिया चो ट्रैकिया जो होता है हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट कर जाता है और वो चोक कर जाता है, ठीक है, मतलब बंद पड़ जाता है, उसी के थ्रू एयर वेंटिलेशन हमारे पास प्रॉपरली नहीं हो पाता। तो वहाँ पर क्या होता है, अगर इसकी सिक्रीशन बहुत ज़्यादा होने लग जाए तो ये हमारे पास हार्मफुल भी होते हैं, लेकिन नॉर्मली ये हमारी बॉडी के प्रोटेक्शन के लिए होते हैं, है ना। इम्यूनिटी वाले चैप्टर में आप पढ़ोगे कि ये हमारे पास कैसे हमारे पास क्या करते हैं, हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करते हैं, कैसे इन्फ्लामेशन वाले जो सॉरी इन्फ्लामेशन के अंदर इनका क्या रोल्स होता है वो सब हम उसके अंदर पढ़ेंगे, ठीक है। अभी फ़िलहाल पढ़ते हैं कि मास्ट सेल जो है, मास्ट सेल के अंदर तीन तरीके के केमिकल्स होते हैं, हिस्टामिन, हिपैरिन्स और सेरोटोनिन। हिस्टामिन क्या काम करता है, ये वैसोडाइलेटर होता है, ठीक है। वैसा को बेसिकली यहाँ पर क्या कर देता है, डायलेट। वैसा मतलब ब्लड वेसल्स, तो ये क्या कर देगा, जैसे ब्लड वेसल ऐसा है, यहाँ पर अगर हमारे पास क्या रिलीज हो गया हिस्टामिन, तो ये क्या कर देगा हमारे पास, वहाँ से ब्लड वेसल को डायलेट कर देगा, ठीक है। सेरोटोनिन क्या कर देता है, ये वैसो कॉन्स्ट्रिक्टर होता है, ब्लड वेसल्स को क्या कर देगा, कॉन्स्ट्रिक्ट। मान लो मेरे पास ब्लड वेसल है, यहाँ सेरोटोनिन रिलीज हुआ तो ये क्या कर देगा हमारे पास, ब्लड वेसल्स को वहाँ से हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट कर देगा, ठीक है। तो हिस्टामिन क्या करता है, वैसोडाइलेटर होता है, सेरोटोनिन वैसो कॉन्स्ट्रिक्टर होता है। हिपेरिन का क्या काम होता है, एंटीकोएगुलेंट। क्या काम होता है, एंटीकोएगुलेंट, मतलब ये क्या करेगा, ब्लड को क्लोट से प्रिवेंट करेगा, क्लोट बनने से प्रिवेंट करेगा, ठीक है। आपने देखा होगा कि जब भी आपका जो ब्लड है वो आपकी बॉडी से बाहर आता है तो वो क्लॉट करना शुरू कर देते हैं, क्लॉट फॉर्मेशन शुरू हो जाती है ब्लड के अंदर, ट्रिगर हो जाती है। अगर आप उसके अंदर हिपैरिन्स डाल दोगे तो वो क्लॉट फॉर्मेशन रुक जाएगी, है ना। तो ये क्या करता है, क्लॉट फॉर्मेशन से हमें प्रिवेंट करता है, क्लॉट फॉर्मेशन को नहीं होने देता, ठीक है। तो मास्ट सेल के अंदर तीन केमिकल्स होते हैं, histamine, heparin, serotonin. Histamine vasodilator होते हैं, हिपैरिन सॉरी सेरोटोनिन वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर होता है, और हिपैरिन हमारे पास क्या होता है, एंटीकोएगुलेंट, जो ब्लड के अंदर क्लॉट फॉर्मेशन को स्टॉप कर देगा। तो इसे नोट करते हैं और आगे चलते हैं हमारे पास इसकी क्लासिफिकेशन पर।
ठीक, बात करते हैं इसकी क्लासिफिकेशन के बारे में। तो connective tissue को तीन, आ, एक तरीके से डिवाइड करा गया हमारे पास। सबसे पहले हमारे पास होता है लूज connective tissue, दूसरा होता है हमारे पास डेंस connective tissue, और फिर तीसरा होता है हमारे पास स्पेशल connective tissue. ठीक है, connective tissue को तीन में डिवाइड करा गया, loose connective tissue, dense connective tissue और हमारे पास special connective tissue. Loose connective tissue दो में डिवाइडेड होता है, एरियोलर और एडिपोस। डेंस दो में डिवाइड होता है, रेगुलर, इरेगुलर। ठीक है, स्पेशल में हम पढ़ते हैं बोन्स को और कार्टिलेज को। ठीक है, इसके अलावा एक फ्लूइड connective tissue भी इसके अंदर आता है, ब्लड, लिम्फ वगैरह जो हमारे पास, आ, फ्लूइड हमारे पास connective tissue होते हैं, ब्लड जैसे, लिम्फ जैसे, वो भी हमारे पास इसके अंदर आते हैं। लेकिन, आ, इसके अंदर हम इन्हीं को पढ़ते हैं, ब्लड वगैरह को हम पढ़ते हैं ब्लड सर्कुलेशन वाले चैप्टर के अंदर। ठीक है, तो एक बार दोबारा से देख लेते हैं। connective tissue तीन में डिवाइडेड होते हैं, लूज, डेंस और हमारे पास स्पेशल। लूज के दो पार्ट्स होते हैं, areolar connect, areolar, adipose, regular की, सॉरी, डेंस के हमारे पास रेगुलर, इरेगुलर और स्पेशल के बोन्स और कार्टिलेज। ठीक है, आह, आगे चलते हैं और एरियोलर को हमारे पास डिस्कस करते हैं, और यहाँ पर मैं एडिपोज को भी डिस्कस कर लूँगा, छोटा सा ही है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास क्या करें, हम लूज connective tissue को डिस्कस करते हैं। एरियोलर जो होता है हमारे पास, एरियोलर के अंदर सारे तरीके के सेल्स पाए जाते हैं, है ना। सबसे पहली बात तो इसके बारे में जो इंपॉर्टेंट NCERT की लाइन है, ठीक है, कि हमारे पास क्या करता है, फ्रेमवर्क ऑफ एपिथेलियम को सपोर्ट करता है, फ्रेमवर्क ऑफ एपिथेलियम को फॉर्म करता है। ठीक है, फ्रेमवर्क ऑफ एपिथेलियम को हमारे पास क्या करता है, एक तरीके से सपोर्ट करता है, ऊपर लिखना चाहिए ना, सपोर्ट करता है। ठीक है, जो हमने बनाया था ना कि नीचे connective tissue बनाया था, उसके अंदर ब्लड वेसल दिखाए थे, ऊपर epithelial tissue बनाया था, तो ये जो connective tissue था वो एरियोलर टिश्यू था। ठीक है, एरियोलर टिश्यू था क्योंकि एपिथेलियम के हमारे पास जो, अ, फ्रेमवर्क होता है उसे क्या करता है, सपोर्ट करता है। ठीक है, और दूसरा पॉइंट मैंने बताया आपको अभी भी कि इसके अंदर हमारे पास सारे तरीके के सेल्स पाए जाते हैं, all type of cells फाउंड, पाए जाते हैं, है ना। तो पहला support framework of epithelium, all type of cells are found, ठीक है। इसके अलावा इसके एग्जाम्पल्स ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, इसके बारे में दो ही बातें थी कि सपोर्ट फ्रेमवर्क ऑफ एपिथेलियम और all type of cells found होते हैं, इसके अंदर सारे तरीके के सेल्स पाए जा सकते हैं, ठीक है। इसके examples beneath the skin, skin के हमारे पास नीचे पाया जाता है, बीनीथ द स्किन हमारे पास नीचे, स्किन के हमारे पास नीचे पाया जाता है, ठीक है। बात करते हैं एडिपोज के बारे में। तो मैंने पहले ही बताया एडिपोज क्या होते हैं हमारे पास, फैट स्टोरिंग सेल्स होते हैं, फैट स्टोरिंग टिश्यू होता है, फैट स्टोरिंग हमारे पास क्या होता है, टिश्यू होता है, जिसका काम क्या क्या होता है, फंक्शन क्या क्या होते हैं, इंसुलेशन करना, बहुत बार पढ़ चुके हैं इसे, इंसुलेशन करना, प्रोटेक्शन करना, सपोर्ट करना, और फैट का एक और काम होता है एनर्जी प्रोवाइड करना, ठीक है। आपको पता होगा आपकी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, ठीक है ना, इसके अलावा फैट्स भी हमारे पास एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, तो एनर्जी प्रोवाइड करना, ठीक है, एनर्जी प्रोवाइड करना। तो यही था एडिपोज टिश्यू के बारे में। फैट स्टोरिंग टिश्यू होता है, ठीक है। इसके सेल को मैंने आपको दिखाई दिया था, इस तरीके के कुछ सेल होते हैं हमारे पास, न्यूक्लियस पेरिफेरल होती है हमारे पास, बाउंड्री की बिल्कुल पास होती है, और बीच में हमारे पास एक तरीके से यहाँ पर फैट स्टोर होता है, ठीक है। तो एक बार दोबारा पढ़ लेते हैं इसे, फैट स्टोरिंग टिश्यू और फैट के क्या क्या फंक्शन होते हैं, इंसुलेशन, एनर्जी प्रोवाइड करना, प्रोटेक्ट करना, सपोर्ट करना, ये सब कहाँ कहाँ पाया जाता है। जैसे ये बीनीथ द स्किन होता है, ये भी ऑफकोर्स बीनीथ द स्किन होता है, बीनीथ द स्किन, स्किन के नीचे पाया जाता है, ठीक है। दूसरा अराउंड ऑर्गन्स, मैंने बहुत बार बताया, रिप्रोडक्टिव का एग्जाम्पल दिया था, स्टमक वगैरह का एग्जाम्पल दिया था कि अराउंड द ऑर्गन्स, ठीक है, अराउंड ऑर्गन्स हमारे पास ये पाया जाता है, ठीक है, इतना नोट करते हैं। और ये हमारे पास लूज connective tissue खत्म हो गया। इसके बाद पढ़ते हैं डेंस connective tissue को, ठीक है। उससे पहले थोड़ा सा इसे दोबारा रिवाइज करते हैं। Adipose, sorry areolar support framework of epithelium, all type of cells found होते हैं। Example beneath the skin. Adipose fat storing tissue, functions insulation, protection, support, energy provide करना, बीनीथ द स्किन होता है हमारे पास, और ये हमारे पास अराउंड ऑर्गन्स भी होते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसमें एक छोटा सा पॉइंट और है फैट के बारे में जो कि एक्स्ट्रा है, आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, ठीक है, कि हमारे पास दो तरीके का हमारे पास फैट होता है। फैट के बारे में दो तरीके का फैट होता है, एक होता है ब्राउन फैट और एक होता है हमारे पास yellow fat. Brown fat adults के अंदर पाया जाता है, सॉरी ब्राउन फैट बेबीज़ के अंदर पाया जाता है और ये हमारे पास अडल्ट्स के अंदर पाया जाता है, ठीक है। B for brown, B for babies, तो ये बेबीज़ के अंदर पाया जाता है। और देखो अडल्ट्स को ज़रूरत होती है एनर्जी की, है ना, क्योंकि ये देखो इनके जितने भी सेल्स, बेबीज़ के जितने भी सेल्स होते हैं वो अपनी हीट खुद ब खुद जनरेट नहीं कर सकते। तो बेबीज़ को जिस चीज़ की ज़रूरत होती है वो होती है हीट, ठीक है। धीरे धीरे हमारे पास अपने आप को अपनी हीट, बॉडी की हीट जो है बेसिकली यहाँ पास जनरेट करना सीख सीख लेते हैं। और लेकिन एडल्ट्स को तो हमारे पास एडल्ट्स जो होते हैं उन्हें तो ऑफकोर्स की बात है हीट की ज़रूरत नहीं होती, वो खुद ब खुद अपनी हीट को जनरेट कर सकते हैं। तो इन्हें किसकी ज़रूरत होती है हमारे पास? एनर्जी की। बेबीज़ को ज़रूरत होती है हीट की, इन्हें ज़रूरत होती है एनर्जी की। तो ये जो ब्राउन फैट होता है वो बेबीज़ में होता है और बेबीज़ में क्या करता है हमारे पास? हीट प्रोवाइड करता है, बच्चे को हमारे पास गर्म रखता है ना, हीट प्रोवाइड करता है, इंसुलेट करके रखता है बच्चे को। लेकिन अडल्ट के अंदर ही हमारे पास क्या करता है? येलो फैट एनर्जी को प्रोवाइड करता है, ठीक है। ये पॉइंट्स थे हमारे पास तीन, दो। इसके अलावा एक और पॉइंट है, ठीक है, ब्राउन फैट बेबीज़ के अंदर होता है, हीट प्रोवाइड करता है, इंसुलेट करके रखता है। येलो येलो फैट हमारे पास एडल्ट्स के अंदर होता है, एनर्जी प्रोवाइड करता है, ठीक है। और ये ब्राउन जो फैट होता है वो ब्राउन किस वजह से होता है? एफ ई की प्रेजेंस से, आयरन की प्रेजेंस से, ठीक है ना। किसकी प्रेजेंस से? आयरन की प्रेजेंस से। पता भी होगा कि आयरन के जो ज़्यादातर सोल्ट्स होते हैं हमारे पास वो ब्राउन इन कलर होते हैं। तो जो ब्राउन कलर आता है हमारे पास किससे आता है? इससे, एफ ई से, ठीक है, आयरन से हमारे पास क्या आता है? ब्राउन कलर। तो एक तरीके से था, एक्स्ट्रा पॉइंट था, इसे याद करना हो तो याद कर सकते हो, वरना कोई ज़रूरत नहीं है इसे याद करने की। अब बात करते हैं हमारे पास तीसरे, दूसरे हमारे पास टाइप की, dense connective tissue. Dense connective tissue. और जैसे कि मैंने कहा डेंस कनेक्टिव दो तरीके के होते हैं, रेगुलर, इरेगुलर। दोनों के बारे में छोटा छोटा सही है, तो इस वजह से मैं दोनों को एक ही साथ लिख ले रहा हूँ, ठीक है। इरेगुलर और हमारे पास रेगुलर। रेगुलर के फर्दर दो टाइप और होते हैं हमारे पास, टेंडन्स और हमारे पास लिगामेंट्स, ठीक है। तो रेगुलर और इरेगुलर में फ़र्क क्या होता है हमारे पास? रेगुलर वाले जो होते हैं इनके अंदर फाइबर्स रेगुलरली अरेंज्ड होती हैं, अरेंज्ड होती हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मैं बना देता हूँ कि ये फाइबर्स बना दी मैंने, और ये फाइबर्स एक रेगुलर पैटर्न में अरेंज्ड हैं। लेकिन यहाँ पर हमारे पास किसी भी तरीके से हमारे पास यहाँ पर अरेंज्ड हो सकते हैं, इरेगुलर वे में हमारे पास अरेंज्ड होते हैं। तो इरेगुलर फाइबर्स इरेगुलरली अरेंज्ड, ठीक है। और इन फाइबर्स के बीच में क्या होते हैं, सेल्स हमारे पास प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फाइबर्स मैट्रिक्स के अंदर इरेगुलरली अरेंज्ड होती हैं, यहाँ पर हमारे पास रेगुलरली अरेंज्ड होती हैं। रेगुलर वाले के दो टाइप होते हैं, टेंडन्स और लिगामेंट्स। टेंडन्स क्या करते हैं हमारे पास, बोन को मसल से कनेक्ट करते हैं, ये हमारे पास क्या करते हैं, बोन्स को बोन से कनेक्ट करते हैं। कैसे याद रखोगे, या तो डायरेक्टली याद, डायरेक्टली याद रख लो, या फिर एक शॉर्ट ट्रिक होती है टम्बलर, ठीक है। टम्बलर की स्पेलिंग ये होती है, इसकी मॉडिफाइड स्पेलिंग क्या होगी, टम्बलर, ठीक है। तो जो टेंडन्स है वो क्या करेगा, मसल को, T for tendon, M for muscle, tendon muscle को क्या करेगा हमारे पास, बोन से कनेक्ट करेगा। T for tendon, M for muscle, B for ball, ठीक है। तो टम्बलर की ये स्पेलिंग होती है, बस इसमें से मैंने यू घटा दिया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास, टे-, टेंडन क्या करेगा, मसल को बोन से कनेक्ट करेगा। ई और आर की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ई और आर की हमारे पास कोई ज़रूरत नहीं है। टम्बलर क्या करेगा, टम्बलर हमारे पास शॉर्ट ट्रिक हो गई, T for tendon, M for muscle, B for bones. Tendon muscle को बोन से कनेक्ट करेगा और बोन, सॉरी लिगामेंट्स क्या करेंगे, बोन को बोन से कनेक्ट कर लेंगे। इसके अलावा इन दोनों में भी एक एक्स्ट्रा पॉइंट होता है कि दोनों के अंदर कोलेजन फाइबर्स पाई जाती हैं। याद करना हो तो कर सकते हो, वरना इतना बहुत होता है, ठीक है। टेंडन्स के अंदर और लिगामेंट्स के अंदर दोनों के अंदर कोलेजन फाइबर्स पाई जाती हैं। इरेगुलर के बारे में क्या होता है कि सिर्फ इसके बारे में एक ही पॉइंट है कि ये डर्मिस में पाया जाता है, डर्मिस ऑफ स्किन में पाया जाता है। स्किन के नीचे एपिडर्मिस के नीचे, सॉरी स्किन के नीचे जो, अ, हमारे पास डर्मिस होती है वहाँ पर हमारे पास पाया जाता है, ठीक है, डर्मिस ऑफ स्किन में पाया जाता है। एक और बार पढ़ लेते हैं, regular fibres regularly arranged, irregular fibres irregularly arranged, tendons bone muscle connection, ligaments bone bone connection. Irregular वाले का एग्जाम्पल क्या हो गया हमारे पास, डर्मिस ऑफ स्किन। तो आज इतना ही करते हैं, स्पेशल connective tissue कल कर लेंगे और इसके अलावा मसल टिश्यू भी हम, अ, देखते हैं कल कवर कर पाते हैं या नहीं, पर आज के लिए हमारे पास इतना है। अ, स्पेशल connective tissue पढ़ने से पहले ये थोड़ा सा रिवाइज करके आना, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड था, ठीक है। सबसे पहले हमने टाइप में लूज connective tissue पढ़ा, लूज के दो एग्जाम्पल थे, फिर डेंस पढ़ा, डेंस के दो एग्जाम्पल थे, फिर रेगुलर वाले में भी हमारे पास दो एग्जाम्पल थे, ठीक है ना, टेंडन्स और लिगामेंट के, इरेगुलर वाले के में भी थे। तो एक तरीके से इसे पढ़कर आना हमारे पास, और फिर हम कवर, कवर करेंगे हमारे पास एक तरीके से, अ, N C E R T connective tissue की, और इसके अलावा कुछ क्वेश्चंस भी ले लेंगे।